हेलो दोस्तों, Siita ki kahani में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज सभी बच्चे सुई लगवाने के लिए हॉस्पिटल में आए हुए हैं, तो चलिए देखते हैं आगे की कहानी में क्या होने वाला है। डॉक्टर शालू, आपने टीकाकरण की सारी तैयारियां कर ली है ना? देखो कोई भी बच्चा छूटना नहीं चाहिए, हमें सभी को सुई लगानी है। आज कितनी ज़्यादा बीमारियां फैल रही हैं। अरे हाँ डॉक्टर पूजा, सारी तैयारियां अच्छे से हो चुकी हैं, सभी बच्चों को अच्छे से सुई लग जाएगी। मैंने नर्स को भेजा है गांव भर में सभी को बुलवा लाएगी, कुछ देर बाद सभी बच्चे आते ही होंगे। लेकिन एक बात तो है डॉक्टर पूजा कि बच्चों को सुई लगाना बहुत मुश्किल है। अरे हाँ वो तो है, लेकिन अब की बार मैंने कुछ सोचा है ताकि बच्चे अच्छे से सुई लगवा ले। पिछली बार तुमने देखा था ना, बच्चे हमें देखकर ही छिपे जा रहे थे और कितनी मुश्किल हुई थी हमें टीकाकरण में। अरे हाँ वही तो कह रही हूँ डॉक्टर पूजा, बहुत मुश्किल है बच्चों को सुई लगाना, पता नहीं कैसे हो पाएगा ये सब। <laughs> आप टेंशन बिल्कुल ना करिए, डॉक्टर पूजा के पास बहुत अच्छा आइडिया है, आइए मेरे साथ। अरे क्या आइडिया है, आप मुझे भी तो बताइए। चलो मैं जाकर ही देख लेती हूँ। अरे वाह, इतने सारे खिलौने, इसका मतलब आपको याद था कि छः महीने बाद मेरा जन्मदिन आने वाला है। Thank you so much doctor Pooja, आप तो सचमुच बहुत अच्छी हैं। <laughs> चलो कोई बात नहीं, टीकाकरण के बाद मैं ये सारे खिलौनों से खेल लूँगी। <laughs> डॉक्टर पूजा, आपने तो मेरा बचपन ही लौटा दिया। <laughs> अरे आप चुप हो जाइए डॉक्टर शालू, पता नहीं क्या क्या बोले जा रही हैं। ये सारे खिलौने मैं आपके लिए नहीं बच्चों के लिए लेकर आई हूँ। जो बच्चा सुई लगवाएगा उसे एक खिलौना दिया जाएगा, समझी आप? पता नहीं आप ही क्या क्या बातें बना लेती हैं अपने दिमाग में। अरे वही तो मैं भी कहूँ कि आप मुझे गिफ्ट दे ही नहीं सकती। <laughs> एक नंबर की कंजूस हैं आप। <laughs> चलो कोई बात नहीं, ये खिलौने बच्चों को ही दे देना, कम से कम अच्छे से सुई तो लगवा लेंगे वो, वरना बहुत परेशान करती हैं। चलो मैं यहाँ कुर्सी पर बैठ जाती हूँ, बच्चे आते ही होंगे, उसके बाद उन्हें सुई लगवाऊंगी आपके साथ मिलकर। हाँ हाँ ठीक है, चलो बैठ जाओ, नर्स अभी आती ही होगी बच्चों को लेकर, जब तक मैं भी उनका इंतजार कर लेती हूँ, पता नहीं कब आएंगे बच्चे। अरे मेम साहब, सीता मेम साहब कहाँ हैं आप? देखिए आज मुझे जल्दी घर जाना है। अरे तुम तो रोज ही जल्दी घर जाने के बहाने बनाने लगी हो चांदनी, क्या हुआ आप बताओ जरा, घर का काम कौन करेगा? देखो ना घर पे दीपावली की सफाइयाँ चल रही हैं और तुम घर जा रही हो। <laughs> वो बात यह है ना, आज गांव में टीकाकरण है तो मुझे मेरी बेटी नटखटी को सुई लगवा कर लानी है। पता है ना कितनी ज़्यादा बीमारियां फैल रही हैं, मैं उसे ज़रूर ले जाऊंगी। अरे हाँ, मुझे भी तो सोनल और स्वीटी को सुई लगवानी थी, पता नहीं ये लड़कियां कहाँ हैं। अच्छा ठीक है तुम चली जाओ, मैं भी लगवाऊंगी सोनल स्वीटी को सुई। अरे तुमने सुना दीदी, हमें सुई लगने वाली है, चलो भागो यहाँ से।
हाँ चलो हम यहाँ से जाते हैं, नहीं तो मम्मी पकड़ कर सुई लगवा देगी हमें। मुझे तो सुई से बड़ा डर लगता है। अरे हाँ चलिए दीदी, हम कहीं छिप जाते हैं, वरना मम्मी हमें देख लेगी। ठीक है चांदनी, तुम नटखटी को सुई लगवाने के लिए ले जाओ, मैं और राधा भी अभी बच्चों को लेकर आते हैं। अरे हाँ दीदी, आपको पता है आज सुई लगवाने के बदले बच्चों को एक एक खिलौना भी दिया जाएगा। <laughs> बच्चे खुशी खुशी सुई लगवा लेंगे। मेरे नटखटी तो बड़े खुश है, उसे भी खिलौना लेना है। मेरे पास तो इतने पैसे नहीं होते कि अपनी बच्ची को खिलौना खरीद कर दे सकूं। आज तो उसे खिलौना मिल ही जाएगा। जल्दी भागो स्वीटी, जल्दी भागो यहाँ से। अरे हाँ आ रही हूँ सोनल, रुको मेरे लिए। सोनल दीदी, स्वीटी दीदी, मेरी मम्मी कहाँ पर है? मुझे सुई लगवाने जाना है उनके साथ। <laughs> अरे नटखटी, तुम्हें सुई लगवाने से डर नहीं लगता क्या? मैं और स्वीटी तो जा रही हैं खेतों में, हम तो वहीं पर जाकर किसी पेड़ के ऊपर छिप जाएंगे। चलो तुम भी चलो हमारे साथ, हम तुम्हें भी छिपा लेंगे। अरे नहीं दीदी, मुझे तो सुई लगवाना है, क्योंकि आज डॉक्टर बच्चों को खिलौने देने वाले हैं, इसलिए मैं तो मेरी मम्मी के साथ जा रही हूँ सुई लगवाने। क्या खिलौना मिलने वाला है? अरे वाह, ये तो बहुत अच्छी बात है। चलो ना सोनल दीदी, हम भी सुई लगवा लेते हैं, हमें भी खिलौना मिलेगा। हाँ मैं तो जा रही हूँ मेरी मम्मी के साथ सुई लगवाने। अरे ऐसा कुछ नहीं है स्वीटी, ये लोग सिर्फ बेवकूफ बना रहे हैं बच्चों को, कोई खिलौना नहीं मिलेगा। अरे राधा देखो ना, ये सोनल स्वीटी पता नहीं कहाँ चली गई है, इन्हें भी सुई लगवानी थी। दीदी लगता है इन्हें पता लग गया है और ये छिप गई हैं। चलो कोई बात नहीं, मैं चिंटू को लेकर चली जाती हूँ सुई लगवाने के लिए, आप उन्हें बाद में लेकर आ जाना।
मम्मा, मुझे सुई नहीं लगवाना।
चिंटू बेटा, तुम सुई लगवाओगे तो तुम्हें खिलौना मिलेगा। चलो सभी बच्चे सुई लगवाने गए हैं। अरे हाँ चिंटू बेटा, छुटकी और मुन्ना मुनिया भी गए हैं सुई लगवाने के लिए। सभी को बड़े सुंदर सुंदर खिलौने मिलेंगे। ठीक है दीदी, मैं चिंटू को लेकर जा रही हूँ, आप जल्दी ही सोनल स्वीटी को ले आना। इधर सभी लोग सुई लगवाने के लिए आए हुए होते हैं। यहाँ पर छुटकी भी अपनी दादी माँ और मुन्ना मुनिया के साथ आई हुई है। अरे देखो नटखटी और चटपटी, जल्दी से जाकर सुई लगवा लो और अपने अपने खिलौने ले लो, ठीक है ना? फिर मुझे मेम साहब के घर काम करने जाना है।
दादी माँ, डॉक्टर को कहो ना मुझे सुई लगा दे, नहीं तो साले खिलौने ये तटपति और नटखटी ले लेंगे।
<laughs> अरे बिटिया, बहुत सारे खिलौने हैं यहाँ पर, खिलौने खत्म नहीं होंगे।
नहीं दादी माँ, मैं दा रही हूँ सुई लगवाने के लिए, नहीं तो मेरे लिए कोई खिलौना नहीं बचेगा।
यहाँ पर मिंकी सुई लगवाते हुए रो रही होती है। मम्मी मम्मी, कितनी जोर से सुई लगा दी डॉक्टर ने, मम्मी। <laughs> अभी तो बड़ी बहादुर बन रही थी तुम <laughs> और अब रो रही हो। <laughs> देखो तुम्हारा छोटा भाई भी तुम्हारे ऊपर हंस रहा है। <laughs> अरे कैसे बेवकूफ डॉक्टर है ये, एक तो इतनी जोर से सुई लगा रही है और उसके बाद बच्चों का मजाक उड़ा रही है। मैं तो जाकर अपना खिलौना ले लेती हूँ। अरे मुझे तो बड़ा दर्द हो रहा है, लेकिन कोई बात नहीं, मैं तो सबसे बड़े वाला खिलौना ही लूँगी। कौन सा लूँ, कौन सा लूँ, चलो, अरे नहीं नहीं, बॉल मैं नहीं लूँगी, मैं तो ये वाला डोरेमोन लूँगी। डोरेमोन तो मेरा फेवरेट है। <laughs> कितना सुंदर डोरेमोन लिया है मैंने। देखो चिंटू, अब तुम भी सुई लगवा लो।
ओके, मैं भी सुई लगवा लेता हूँ। डॉक्टर मुझे सुई लगा दो और देखो धीरे से लगाना।
ओके बेटा, तुम्हें मैं धीरे से ही सुई लगाऊंगी। <laughs> देखो कैसे रो रहा है ये मोटा बच्चा।
तुम बहुत गंदी डॉक्टर हो, बंडल जैसी शक्ल वाली, इतनी डोलते मुझको सुई लगा देती हो और फिर डोल डोल से हंसती हो, पागल गंदी डॉक्टर।
डॉक्टर को गुस्सा करके चिंटू खिलौना लेने के लिए चला जाता है।
मैं तो ये वाला खिलौना लूंगा, कितना सुंदर है। <laughs> डॉक्टर मुझे भी सुई लगा दो और देखो हंसना नहीं, सुई लगा कर तुम हंसते हुए बहुत गंदी लगती हो, एकदम बंदलिया के जैसी। अब चुपचाप सुई लगा दो मुझे।
अरे देखो तो सही, ये छोटी लड़की कितना ज्यादा बोलती है, कब से मुझे बातें सुनाई जा रही है। हाँ तो वो बिल्कुल सही कर रही है डॉक्टर शालू, तुम ही तो बच्चों के ऊपर हंस रही हो। चलो मैं ही तुम्हें सुई लगा देती हूँ बेटा, तुम तो बड़ी अच्छी हो।
दादी माँ, दादी माँ।
छुटकी बेटा रोते नहीं है, चलो मैं तुम्हें खिलौना दिला कर लाती हूँ। जाओ छुटकी बिटिया, सीता आंटी के साथ खिलौना ले आओ।
चलो सीता
अरे बेटा, रोते नहीं है, चलो मैं तुम्हें एक सुंदर सा खिलौना दिला देती हूँ।
आंटी, मैं तो ये मदल में लूंगी, दे दो, कितना सुंदर है।
और इस तरह से छुटकी अपना खिलौना ले लेती है और राधा चिंटू और छुटकी को लेकर घर की तरफ चली जाती है। दोस्तों, आपको आज की वीडियो अच्छी लगी हो तो हमारी वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। जल्दी ही मिलते हैं अगली वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।